साथियों कैसे हो? मजामा केम छो? भाई देखो, थोड़ी बहुत गुजराती जो है मैं सीख गया हूँ और कुछ मेरे कस्टमर जो है गुजरात से आते हैं, बड़ा अच्छे और बड़े भोले लोग लगते हैं गुजराती भाई। देखो, छोटी सी बात यह है कि पब्लिक सर्वेंट को लेकर मैं बड़ा चिंतित रहता हूँ। प्रॉब्लम क्या होती है कि अक्सर ऐसा देखा जाता है कि पब्लिक सर्वेंट चोर है और हमेशा ही उसको संदेह के घेरे में रखा जाता है और बदनाम करने की कोशिश की जाती है। लोग कहते हैं भाई मुन्नी बदनाम हुई, शीला बदनाम हुई, तो उनको तो होने दो, पर बेचारा जो पब्लिक सर्वेंट है उसे क्यों बदनाम कर रहे हो? भाई सारे पब्लिक सर्वेंट क्या चोर हैं क्या? क्या हम लोग क्या उठाई गिरे हैं क्या? सोचो जरा, बदनाम क्यों किया जा रहा है? सिर्फ एक ही बात कि तुम लोग चोर हो, पैसा खा गए, पद का दुरुपयोग करा और फला फला कर दिया, ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया। जो वास्तव में चोर हैं वो तो बैठे हैं इंडिया से बाहर, उनको कोई नहीं पकड़ती इंटेलिजेंस, सिर्फ पीछे पड़ी हुई आप लोगों के। कारण क्या है कि आप लोग कमज़ोर हो, डर जाते हो, घबरा जाते हो। ज़िंदगी में सीखे ही क्या हम लोगों ने कि भाई नौकरी करनी है, तनख्वाह लेनी है, घर जाना है, जिस कारण आपका जो है शोषण हो रहा है, जिस कारण आपका जो है हैरेसमेंट हो रहा है, जिम्मेदार आप खुद हो। एक छोटी सी बात समझ लो, हिंदुस्तान में हर व्यक्ति चोर नहीं है, कुछ व्यक्ति ऐसे भी हैं जो ईश्वर तुल्य हैं। और हो सकता है कि जो मेरी वीडियो सुन रहे हैं उसमें से कुछ व्यक्ति ऐसे भी हों जिनको एंटी करप्शन ने इसलिए ट्रैप कर दिया कि उनकी इंटेंशन किसी की हेल्प करने की थी। यह हेल्प से मेरा मतलब वो नहीं है कि पैसा लगे किसी की हेल्प करना। कई बार होता है कि कोई विधवा महिला हमारे सामने आ गई, या कोई अनाथ बच्चे जो है हमारे सामने आ गए, या कोई व्यक्ति ऐसे हैं कि जिनकी वास्तव में जो है हेल्प की जानी चाहिए, उनको किसी ने भी जो है कंसिडर नहीं करा, उनका हमेशा जो है वो शोषण हुआ, जिस कारण कुछ ना कुछ हेल्प, पैसों की हेल्प नहीं, कुछ ना कुछ हेल्प जो जायज़ हेल्प है, जो लीगल हेल्प है, वो आप लोग करते हो। अल्टीमेटली क्या होता है कि इन मामलों में जो है शिकायत हो जाती है, जांच बैठती है और एंटी करप्शन बोलती है कि आपने पदीय दुराचार करा है, आपने गबन करा है और आप दोनों जो है मिला भक्ति करके सरकारी पैसों को जो है जीम गए। अब जरा सोचो बेचारे कि हमने एक तो हेल्प करी, उसको जो है हमने लीगली कोई फ़ायदा पहुंचाया, और हमको सुनने को क्या मिल रहा है कि हम जो है चोर हैं और हमने करप्शन किया है। क्या यही सुनने के लिए हमने नौकरी ज्वाइन करी है? नहीं जी। जिस तरह से हम सरकार के एम्प्लॉई हैं, सरकार के मुलाजिमान हैं, वैसे ही एंटी करप्शन ब्यूरो जो है ये सरकार की एजेंसी है। इसका काम क्या है कि जहाँ जहाँ करप्शन हो रहा है उसको आइडेंटिफाई करना, उसको पकड़ना और उन व्यक्तियों को जो है अभियोजित करना। They could not become जज, they are mere investigating authority. Important चीज़ इसलिए भी है कि ये अथॉरिटी जो है कई बार हैरेसमेंट पर उतर जाती है कि मामला कुछ नहीं है जी, एक नोटिस दिया, डॉक्यूमेंट तलब करे और पीछे पड़ गए पब्लिक सर्वेंट के कि आप तो चोर हो, आपने फ़ायदा पहुंचा दिया, आपने ये कर दिया, आपने वो कर दिया। अब बेचारा पब्लिक सर्वेंट जिसने कुछ करा ही नहीं, जिसको आता पता ही नहीं है, केवल उसने हेल्प करी है और उसका परिणाम क्या है कि कोर्ट कचहरी में जो है घूमते रहो। तो आज एक इंपॉर्टेंट लाइव टॉपिक को मैं डिस्कस करने वाला हूँ, पंजाब एंड हरियाणा का वो जजमेंट जो आप सबके जो है काम आने वाला है। उस मामले में ऐसा ही हुआ था कि कुछ पब्लिक सर्वेंट पे आरोप था कि आपने फला फला कंपनी को फ़ायदा पहुंचाया और अल्टीमेटली आप सब जो है मिले हुए हो, सरकारी फंड्स का आपने दुरुपयोग करा, आप लोगों ने करप्शन करा, आप लोगों ने कॉन्स्पिरेसी करी। वहाँ पर चालान जो है पेश हुआ और अल्टीमेटली वहाँ पर सीबीआई की जो चार्जशीट थी, उसके चार्जेस थे, उस पर लगाम कसी पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने। तो पूरे टॉपिक को मैंने समझाने का प्रयास किया है by the way of presentation. तो साथियों, टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि पूरा टॉपिक जो है आपको क्लियर हो सके। तो शुरू करता हूँ आज का प्रेजेंटेशन। साथियों, एक छोटी सी बात समझनी है, सीबीआई की एंटी करप्शन विंग ने एक मामला दर्ज किया सेक्शन 420, 120 बी आईपीसी और तेरह वन डी, तेरह टू पीसी एक्ट के तहत। मामले के शॉर्ट फैक्ट्स क्या हैं वो भी हम समझेंगे। सबसे पहले हम आते हैं लीगल बिंदु के ऊपर कि ये धाराएं क्या बोलती हैं शॉर्ट में। 420 बात करती है चीटिंग की, 120 भी जो है बात करती है क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी की, और तेरह वन डी बात करती है मिसकंडक्ट की, खासकर क्रिमिनल मिसकंडक्ट की। शॉर्ट में कहेंगे कि पब्लिक सर्वेंट ने कुछ ना कुछ पेक्यूनरी बेनिफिट लिया और थर्ड पार्टी को जो है रॉन्गफुल बेनिफिट पहुंचाया। क्लियर हो गया? अब इस मामले की जो है अपन छोटे से फैक्ट समझते हैं और हमारे साथ अगर ऐसा हो जाएगा तो हमें करना क्या है, उसकी समस्त युक्तियां जो हैं आपको आज मैं बताने वाला हूं। साथियों, एक कंपनी है जिसका नाम है A L J associate journal limited. इसने स्टेट गवर्नमेंट के पास जाकर अप्लाई किया कि हमें प्लॉट चाहिए। स्टेट गवर्नमेंट ने पूछा कि क्यों चाहिए, तो इन्होंने कहा कि हमें अखबार का दफ्तर खोलना है और चूँकि हमारा प्रोफेशन ऐसा नहीं है कि हम लोगों को एक्सप्लॉइट करें, अधिक से अधिक पैसा जो है उनसे लेवें, तो हमें no profit no loss basis पर लैंड जो है वो अलॉट की जाए। यहाँ पर लैंड जो है अलॉट हुई, पर एक कंडीशन लगा दी कि आप कंस्ट्रक्शन वर्क जो है जल्द ही इनिशिएट करें, अदरवाइज़ प्लॉट जो है आपका निरस्त कर दिया जाएगा। इन्होंने कंस्ट्रक्शन वर्क करा नहीं, जिस कारण प्लॉट जो है इनका निरस्त हुआ। अल्टीमेटली इन्होंने HUDA, H U D A, Haryana urban development authority, उसके बाद कंसर्न कमिश्नर और उसके बाद सरकार के पास जाकर गुहार लगाई, पर किसी ने इनकी बात नहीं सुनी और यही कहा कि आप गलती पर हो, जिस कारण आपको री अलॉटमेंट नहीं होगा। अब इनके जीवन में अवतार बन के आए भूपेंद्र सिंह जी हुड्डा, जो कि उस समय के सीएम थे, और ऐसे ही अवतार बनते हो आप भी किसी की लाइफ के अंदर। इन्होंने क्या बोला कि भाई इनका पर्पस जेन्युइन था, भले ही कंस्ट्रक्शन नहीं कर पाए, इन्होंने उसी रेट पर इनको प्लॉट जो है वापस से री अलॉट कर दिया और यहीं पर लपड़ा शुरू हो गया।
केस जो है दर्ज हुआ उपरोक्त धाराओं में और अल्टीमेटली चार्जशीट जो है वो पेश हुई। चार्जशीट का बेसिक एलिगेशन या बेसिक कंटेंशन ये है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा, मोतीलाल वोरा और जो ये कंपनी है एजेएल, इन तीनों ने एक साइकिल बनाया जिसे हम कहेंगे कॉन्स्पायर्ड साइकिल, और एक दूसरे को जो है फ़ायदा पहुंचाया और सरकार को जो है हानि पहुंचाई। यहाँ पर मामला जो है फिर कोर्ट में गया, कोर्ट में डिस्चार्ज पिटीशन रखी गई और छः पॉइंट जो है मोटे मोटे रेस किए गए कि चार्जशीट जो है इनलीगल है क्योंकि जो भी डॉक्यूमेंट अक्यूज ने दिए थे उन्हें कंसिडर नहीं किया गया, इवन ट्रायल कोर्ट ने भी उन्हें कंसिडर नहीं करा, जो कि इंडिकेटिव है नॉन एप्लीकेशन ऑफ माइंड का। दूसरी बात, जब प्लॉट इशू हुआ तो ये पोजीशन में रहा ए एल जे के, इसका रीपोजिशन जो है हुड्डा के द्वारा नहीं लिया गया। हुड्डा से मतलब वो नहीं कि मैं सीएम की बात कर रहा हूँ, HUDA means Haryana urban development authority. तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि सरकार को जो है कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाया गया, जिस रेट पर अलॉटमेंट हुआ था वो अमाउंट जमा करा दिया गया और जो रिफंड आया था उसको भी क्लेम नहीं किया गया। चौथी इंपॉर्टेंट बात कि कॉन्स्पिरेसी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात there should be a meeting of mind, जबकि ऐसी कोई भी इंडिकेटिव पोजीशन फाइल पे नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो थर्टीन वन डी के लिए एप्लीकेबल है कि there should be a misconduct, कि आपने ऑफिशियल पोजीशन को मिसयूज करते हुए किसी को फ़ायदा पहुंचाया। अगर जजमेंट में मियर एरर है या आपने बिना किसी दुर्भावना से ग्रस्त होकर किसी के लिए कोई लीगल फंक्शन किया है तो वहाँ पर करप्शन के चार्जेस जो है लेबल्ड नहीं हो सकते हैं। तो ये मोटे मोटे पॉइंट जो है वो रेस किए गए और इसके साथ साथ एक पॉइंट ये भी रखा गया कि प्रथम दृष्टया केस जो है वो नहीं है, जो कि बुनियाद है चार्ज फ्रेम करने का या अग्रिम कार्रवाई करने का, कि हमने क्या वैल्यूबल थिंग ली, हमने क्या पेक्यूनरी एडवांटेज लिया जिस कारण तेरह वन डी एप्लीकेबल नहीं होता है। इन सब बातों को लेकर के पॉइंट रखे गए। यहाँ पर कोर्ट ने पॉइंट को कंसिडर करते हुए सीबीआई की जो कार्रवाई थी या जो चार्ज की जो फर्दर कार्रवाई थी इसको स्टॉप कर दिया, स्पेस स्टे लगा दिया। ये जजमेंट हमारे केस में इसलिए महत्वपूर्ण है कि अगर आपने कभी अपनी लाइफ में किसी को लीगल फ़ायदा पहुंचाया और आपने कोई भी लाभ जो है नहीं कमाया और अल्टीमेटली आप फंसा दिए गए, तो वहाँ पर एक बात समझनी है आपको कि आपको अपनी बात ज्ञापन के रूप में या लेटर के रूप में या नोटिस के रूप में एसीबी को पहुंचानी है।
इसका बेनिफिट क्या है कि अगर ये कंसिडर नहीं करते हैं, ट्रायल कोर्ट्स कंसिडर नहीं करती हैं, तो इसका मतलब इनकी अप्रोच जो है वो बायस्ड है। बार बार सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि प्रोसिक्यूशन और डिफेंस वर्जन जो है एक जैसे हैं। ये नहीं कह सकते कि प्रोसिक्यूशन सच बोल रहा है और ये नहीं कह सकते कि डिफेंस जो है हमेशा झूठ बोलेगा। अगर ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो अनडिस्प्यूटेड हैं और एक लॉजिकली बात को रिपोज कर रहे हैं कि भाई इस मामले में करप्शन नहीं हुआ है, जो भी किया गया लीगली किया गया है, गुड फेथ में किया गया है, मियर एरर ऑफ जजमेंट है, तो वहाँ पर इस तरह के मामले जो है वो नहीं बनने हैं। तो आपको ये काम तो करके रखना ही रखना है। एक बात समझ लो। दूसरी बात, जब लिखित बहस लिखो या लिखित तर्क लिखो तो इनको पॉइंट वाइज पैरा वाइज जो है लिखो, समझने में जो है ईजी रहेगा। अदरवाइज क्या हो जाएगा, खिचड़ी बन जाएगी, किसी के जो है कुछ नहीं पल्ले पड़ने वाला। तीसरी बात है कि लीगल पॉइंट्स को या लीगल रेफरेंसेस को भी जो है क्लियरली लिखें। आप कई बार लीगल रेफरेंस को लिखने के साथ साथ कॉपी अटैच नहीं करते हैं, हो सके तो उनकी कॉपी जो है अटैच कराएं। और एक रामबाण जजमेंट जो है आपको यहाँ पर समझना है, जो माननीय सुप्रीम कोर्ट का है 2016 SCC पेज 277, कि अगर एंटी करप्शन आपकी बात कंसिडर नहीं करती है तो आप सीबीआई कोर्ट या एसीबी कोर्ट जाकर अपनी बात को रख सकते हैं by the way of petition. तो कुल मिला के जो है घबराने का नहीं है। और जैसा फ़ायदा इस मामले में कंसर्न अक्यूज को हुआ, और जितना बड़ा व्यक्ति होगा उसकी उतनी बड़ी जो है बदनामी होगी, पर इन्होंने घबराए बगैर पॉइंट्स कलेक्ट करे, अपने पॉइंट्स को जो है by the way of petition before court रखा और ultimately they got stay order from the honourable high court. तो कहने की बात है कि आप लोग घबरा जाएंगे या क्वालिटी में बार्गेनिंग करना शुरू कर देंगे, then definitely you will not get a result. आपको करना क्या है, पॉइंट्स को इकट्ठा करना है, एविडेंस को जो है इकट्ठा करना है, एक बेहतरीन पिटिशन बनाकर आपको अब कोर्ट के सामने जाके अपनी बात को रखना है and definitely you will get a result. अब तो वैसे भी देखो ई कोर्ट तो आ ही गए, तो अपने को जो है डरने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी बात को किसी भी शहर में बैठे बैठे कोर्ट में जो है रख सकते हैं, तो कोई भी तकलीफ जो है आपको नहीं होनी है। तो कुल मिला के अगर अवेयर रहेंगे, अलर्ट रहेंगे, then definitely you will get a result. और अगर अपन नहीं रहेंगे तो अपने को वहाँ पर जो है परेशानी आ सकती है। तो साथियों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर कर देना, मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर देना। साथियों, मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।